हेलो दोस्तों फिर से स्वागत है मेरे यूटूब चैनल टेक रोहित 9060 में दोस्तों आप लोगों को अब भी बोया का माइक कनेक्ट नहीं हो पा रहा है आपके स्मार्ट फोन में तो उसे कैसे कनेक्ट करना है तो दोस्तों आज के वीडियो मैं वही बताने वाले हैं तो फाइनली दोस्तों आप लोग अपने स्मार्ट फोन में दो तरह से अपने बोया का माइक को यूज कर सकते हैं तो पहला मैं बताता हूँ पहले आपको क्या करना है कोई भी फोन है आपका जैसे मैं अपना Realme ATS 5G फोन का सेटिंग्स ओन करके बता रहा हूँ फाइनली आपको करना क्या है जो सेटिंग्स का ओप्संस आएगा उस पे क्लिक करेंगो उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं Sound and Vibration इस पे क्लिक करेंगो उसके बाद गाई सिंपलिस मीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर Other Settings Other Settings आएगा उस पे क्लिक करके वहाँ पर डिफॉल्ट रिकॉर्डर है वहाँ पर Add-on कर देना है और गाईज दूसरा क्या है गाईज जो बहुत सारे Smartphones में जो है यह options नहीं होते हैं तो वहाँ पर क्या करना है गाईज जो आपको Simply से Play Store पे जाना है वहाँ पर जाने कबाद गाईज आपको Simply से Open Camera नाम का एक application है उसे आपको इंस्टॉल कर लेना है और गाईज इंस्टॉल करने कबाद गाईज वहाँ पे settings आएंगे settings में जाने कबाद गाईज आपको mic source आएगा recording source आएगा वहाँ पे mic source में जाने कबाद गाईज external mic को चूज कर लेंगे उसके बाद गाईज वहाँ पे आप लोग भी अपना Boya का mic यूज कर सकते हैं बिलक इसे यूज कर सकते हैं अगर कोई भी problem हो तो आप लोग प्लीज नीचे comment करके जरूर मुझे बताएं और गाईज अगर चैनल को पहली बारा है तो पहली चैनल को subscribe जोड़ कर लें तो गाईज नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद बंदे मात्रम जैह कर दो हैं